नमस्कार, मैं हूं सीमाब, आप News4Nation देख रहे हैं। जातिगत जनगणना के बाद BJP ने एक बार फिर जनसंख्या नियंत्रण कानून लगाने की मांग की है।
ये कब्रिस्तान है, ये कब्रिस्तान है और जमीन
bihar सरकार में मंत्री NeerajKumarBablu ने यह मांग की है कि bihar में जिस तरह से जातीय जनगणना हो रही है उसी तरह जनसंख्या नियंत्रण कानून आना चाहिए।
यही इतना ना, यही इतना है और है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से जब ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि bihar में ऐसा कुछ भी नहीं है, जातिगत जनगणना हो रही है। और आपने देखा कि चीन की क्या स्थिति है, वहाँ भी जो है कंट्रोल किया गया था, लेकिन पॉपुलेशन कंट्रोल को लेकर bihar में ऐसा कुछ भी नहीं होगा, लेकिन जातिगत जनगणना होगी। मुख्यमंत्री ने साफ तौर पर नीरज बबलू की उस बात को इनकार कर दिया जिसमें वो कह रहे थे कि पॉपुलेशन बढ़ रही है, आबादी बढ़ रही है, इस पर कानून मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को बनाना चाहिए। आपकी क्या राय है?
जाति जनगणना होनी है, उस पर विचार हमारी सरकार ने की है और माननीय मुख्यमंत्री जी का आप जानते ही हैं सोच, और उन्होंने ही पहल भी किया था, होने भी जा रहा है। और बाकी किसी बात का कहना बेकार है क्योंकि जाति जनगणना को लेकर हम लोग गंभीर थे, मेरी सरकार गंभीर है। और आपने देखा होगा कि कैबिनेट में हम लोग पास कर दिए, सरकार ने भी पास कर दी है, होने भी जा रहा है।
तो मुख्यमंत्री ने जातिगत जनगणना कराया, लेकिन जो आपके सहयोगी है BJP के लोग, वो कह रहे हैं कि बांग्लादेशियों को गिनना चाहिए, मुसलमानों का अलग से होना चाहिए, ये क्या विवाद है?
ना ना, ये, ये ठीक है, उनका अपना बोलने का तो तरीका है, उनका अपना विचार है, उसमें मैं नहीं जाता हूँ। मैं अपनी विचार में सरकार का जो विचार है, जो हम सबका विचार है, वो मैं बता रहा हूँ। मेरी सरकार को आप जानते हैं कि वो ऐसे काम करते हैं जो सबको पसंद हो, सबकी बात करते हैं। वो एक नेता देश के अंदर है, बराबर करता हूँ कि कभी उन्होंने जाति का बात नहीं किया है, यहाँ तो पार्टी का भी बात नहीं, सबको लेकर चलने की बात कही है। आपने देखा कि विपक्ष को भी उतना ही प्यार दुलार करते हैं जितना हमको करते हैं। तो चूँकि ये प्रदेश से उनको लगाव है, प्रदेश से मोहब्बत है, प्रदेश से प्यार है, वो नहीं चाहते कि प्यार इसमें बटे प्रदेश में। और जो जाति जनगणना होना, होने जा रहा है, होना चाहिए था, होने से और भी आगे विकास होगा,
एक आखिरी सवाल मंत्री जी, कि जिस तरह से आप लोग इल्ज़ाम लगाते हैं कि आरजेडी को मुसलमानों ने वोट दिया, लेकिन उसकी स्थिति बहुत ज़्यादा बदतर कर दी, सियासी तौर पर हिस्सेदारी नहीं मिली, तो जातिगत जनगणना जो मुख्यमंत्री करा रहे हैं उससे मुसलमानों को फ़ायदा होगा, उसकी जो स्थिति है उसका पता चलेगा? तो
सारे समाज को फ़ायदा होगा, मेरे मुस्लिम समाज को फ़ायदा होगा, जानकारी होगी कौन कमज़ोर है, कौन किस व्यवस्था में रह रहा है, उसके हम लोग पूरा करेंगे, हमारी सरकार पूरा करेगी, उसी के लिए किया जा रहा है। ये सबके फ़ायदा की बात है, न कि मेरे फ़ायदा की बात है। मेरा समाज साथ साथ जितने दलित हैं, मेरे भाई बहन, जो भी अपर कास्ट में गरीब भाई हैं, उनको फ़ायदा होगा और उनके फ़ायदे के लिए हमारी सरकार काम कर रही है। और आगे क्या उनको फ़ायदा हम दे सकते हैं, उसके हम लोग विचार करेंगे रिजल्ट आने के बाद।
तो आपने सुना कि अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री Jama Khan ने कहा कि जातिगत जनगणना होगी उससे फ़ायदा पहुंचेगा और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का ये जो निर्णय है काफ़ी अच्छा है। जबकि नीरज बबलू ने जो जनसंख्या नियंत्रण कानून की बात कही थी उस पर उन्होंने साफ तौर पर इनकार किया कि सब सरकार की और पार्टी की अपनी अपनी पॉलिसी होती है, इसलिए वो ये मांग कर रहे हैं। जबकि मेरा मानना है कि इस तरह की बातों में नहीं पड़ना चाहिए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जो जातिगत जनगणना का निर्णय लिया है उससे काफ़ी कुछ फ़ायदा होगा। जो लोग भी हैं, चाहे वो अपर कास्ट के लोग हो या पिछड़े हो, पसमानदा समाज के लोग हैं, उन लोगों को फ़ायदा होगा, इसलिए का पता चलेगा। और यही मान करके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सर्वदलीय बैठक बुलाई और उस बैठक के बाद कैबिनेट हुआ और कैबिनेट के बाद ये फैसला हो गया कि bihar में जातिगत जनगणना की शुरुआत होगी। हालांकि जो पॉपुलेशन कंट्रोल है उसको लेकर के BJP के लोग अक्सर मांग करते रहे हैं और जनता दल यूनाइटेड समेत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लगातार इसको नकारा है और यह कहा है कि इस तरह की बात में नहीं पड़नी चाहिए। लगातार अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation पे। नमस्कार।